हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं अपने टॉपिक पर। हिस्ट्री की भी क्लास कंटिन्यू ही आ रही है, आप लोग हिस्ट्री की क्लास को भी देखिएगा। ज्योग्राफी की आज नौवीं क्लास है, आठ क्लास इसके पहले हो चुकी हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं अपने टॉपिक पर। चैप्टर का नाम है हमारी बदलती पृथ्वी। तो चलिए शुरू करते हैं। स्थल मंडल अनेक प्लेटों में विभाजित है, जिन्हें स्थल मंडलीय प्लेट कहते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि ये प्लेट हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती रहती हैं। प्रत्येक वर्ष केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग, यानी जो प्लेट है ये हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती रहती है और प्रत्येक वर्ष में कुछ मिलीमीटर के लगभग। पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण ऐसा होता है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता रहता है, जैसा कि क्रियाकलाप में दिखाया गया है। आगे लिखा है, प्लेट की इस गति के कारण पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन होता है। पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर विभाजित किया जा किया गया है जिनके कारण ये गतियां उत्पन्न होती हैं। आगे लिखा है, जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उन्हें अंतर्जनित बल एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। यानी जो आंतरिक भाग में घटित हो रहे हैं उनको अंतर्जनित बल कहते हैं या एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं। एवं जो बल पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होते हैं उन्हें बहिर्जनिक बल या एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। अंतर्जनित बल कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं तो कभी धीमी गति। भूकंप एवं ज्वालामुखी जैसी आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है। अब ये लिखा है यहाँ, इसको भी पढ़ लीजिए। पृथ्वी की गतियां हैं अंतर्जनित बल और बाह्यजनित बल के कारण। तो अंतर्जनित बल के कारण कौन कौन सी होती हैं? आकस्मिक बल, पटल विरूपण। आकस्मिक बल से भूकंप, ज्वालामुखी और भूस्खलन, और पटल विरूपण बल से पर्व, पर्वत निर्माणकारी बल। बाह्यजनित बल को देख लीजिए, अपरदन और निक्षेपण, नदी, बहता जल, पवन, पवन, समुद्री तरंग और हिमनद।
अब लिखा है ज्वालामुखी के बारे में, तो चलिए ज्वालामुखी के बारे में पढ़ते हैं। ज्वालामुखी भूपर्पटी पर खुला एक ऐसा छिद्र होता है जिससे पिघले हुए पदार्थ अचानक निकलने लगते हैं, जैसा ये चित्र में दिखाया गया है। ये यहाँ पर इसका ऐसा छिद्र होता है जिससे अंदर के जो पिघले हुए पदार्थ हैं वो बाहर निकलने लगते हैं। इसी प्रकार स्थलमंडलीय प्लेटों के गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होता है। यह कंपन पृथ्वी के चारों ओर गति कर सकता है। इस कंपन को भूकंप कहते हैं। भूपर्पटी के नीचे वह स्थान जहाँ कंपन प्रारंभ होता है, आरंभ होता है, उद्गम केंद्र कहलाता है। यहाँ यानी जहाँ से कंपन का आरंभ होता है वह स्थान क्या कहलाता है? उद्गम केंद्र। उद्गम केंद्र के भू सतह पर उसके निकटतम स्थानों को अधिकेंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र से कंपन बाहर की ओर तरंगों के रूप में गमन करती हैं। अधिकेंद्र के निकटतम भाग में सर्वाधिक हानि होती है एवं अधिकेंद्र से दूरी बढ़ने पर भूकंप की तीव्रता धीरे-धीरे कम हो जाती है। इस चित्र में समझ लीजिए कि ये उद्गम केंद्र है। वह स्थान जहां भूकंप उत्पन्न होता है वह भूकंपीय ऊर्जा का उद्गम केंद्र कहलाता है। ये अधिकेंद्र और ये जो तरंगें हैं बाहर की ओर निकलती हैं। यद्यपि भूकंप की भविष्यवाणी संभव नहीं, लेकिन यदि हम पहले से तैयार हों तो इसके प्रभाव को निश्चित रूप से कम किया जा सकता है। स्थानीय लोग कुछ सामान्य तरीकों से भूकंप की संभावना का अनुमान लगाते हैं, जैसे जानवरों के व्यवहार का अध्ययन, तालाब में मछलियों की उत्तेजना, सांपों का धरातल पर आना। भूकंप एक वस्तु स्थिति अध्ययन। यहाँ पे भूकंप के बारे में जो भूकंप आया था उसके बारे में लिखा है, इसको पढ़ लीजिए। भुज में भूकंप के झटके 26 जनवरी 2001 को भुज शहर में रिएक्टर स्केल पर 6.9 तीव्रता वाला भीषण भूकंप। स्कूल सर्वाधिक प्रभावित हुए। जब भुज में भूकंप आया तो स्कूल सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए।
स्कूलों की इमारतें गिरने से कम से कम नौ सौ इकहत्तर छात्रों एवं इकतीस शिक्षकों की मौत की आशंका। भुज में निराशाजनक राहत। भुज के भूकंप के तीन दिन बाद भी हर व्यक्ति तक भोजन, कंबल आदि न पहुंचने के कारण हालत चिंताजनक। भुज की तबाही, फोन लाइनें, जल पाइप लाइनें, विद्युत स्टेशन, संचार लाइनें सभी अवरोधित हो गए थे जब भुज में भूकंप आया था। शहर में आग, चारकोल एवं अंगीठियों के पलटने के कारण अनेक स्थानों पर आग लग गई थी। भूकंप प्रभावित क्षेत्र में आपात आपातकाल की घोषणा की गई और मुख्यमंत्री केंद्र से अपील। गुजरात सरकार ने इस संकट का सामना करने के लिए केंद्र से वित्तीय सहायता मांगी। यानी भुज में जब भूकंप आया था तो बच्चों को, जो बच्चे थे स्कूल में, स्कूली इमारतें गिर गई थी और नौ सौ इकहत्तर लगभग बच्चों की मौत हो गई थी और इकतीस शिक्षकों की मौत की आशंका जताई गई थी। तो बहुत ही हानि हुई जब भुज में भूकंप आया था। और कब आया था? छब्बीस जनवरी 2001 को। ये बिल्डिंग छपी हुई है जो भूकंप के कारण विनाश हो गया है इसका, इस बिल्डिंग का। गुजरात में ये बिल्डिंग थी। भूकंप से बचाव की तैयारी। भूकंप के दौरान कहाँ आश्रय लें? रसोई के काउंटर या मेज के नीचे, दीवार के अंदरूनी अंदरूनी कोने में। इनसे दूर रहे। कहाँ, किनसे दूर रहना है? आग वाले स्थान, चिमनी के आसपास, टूट सकने वाली खिड़कियों, दर्पण एवं तस्वीर फ्रेम से। पहले से तैयार रहें। अपने दोस्तों एवं पारिवारिक सदस्यों के बीच जागरूकता फैलाएं एवं आप। यहाँ लिखा है भूकंप लेखी के बारे में, तो ये जानना बहुत आवश्यक है, इससे प्रश्न बनते हैं। तो देखिए, क्या आप जानते हैं भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है। तो क्या क्या याद रखना है? भूकंप मापने का यंत्र भूकंप लेखी, भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है। जिस भूकंप की तीव्रता दो दशमलव जीरो या उससे कम होती है उसका प्रभाव नहीं के बराबर होता है। जिस भूकंप की तीव्रता पाँच होती है वह वस्तुओं के गिरने से क्षति पहुंचा सकता है। जिस भूकंप की तीव्रता छः अथवा उससे अधिक होती है वह बहुत शक्तिशाली और तीव्रता सात अथवा अधिक होती है वह सर्वाधिक शक्तिशाली समझा जाता है। और ये भूकंप लेखी ये चित्र में छपा है ये।
आगे देखते हैं मुख्य स्थलाकृतियाँ। अपक्षय एवं अपरदन नामक दो प्रक्रमों द्वारा दृश्य भूमि लगातार विघटित होती रहती है। पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने से अपक्षय की क्रिया होती है। भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। वायु, जल आदि अपरदित पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। तो जो शैलों के टूटने की जो क्रिया होती है, पिछले लेसन में पढ़ा था, तो वो टूटने की जो क्रिया होती है वह अपक्षय क्रिया होती है। और भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। और वायु, जल आदि अपरदित पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं और फलस्वरूप एक स्थान पर निक्षेपित करते हैं। अपरदन एवं निक्षेपण की ये प्रक्रम पृथ्वी की धरातल पर विभिन्न स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। नदी के कार जलप्रपात के बारे में यहाँ लिखा है, तो ये भी पढ़ते चलिए, पूछे जाते हैं। विश्व में हजारों छोटे छोटे जलप्रपात हैं। सबसे ऊंचा जलप्रपात दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला का एंजिल जलप्रपात है, याद रखिए। अन्य जलप्रपात उत्तरी अमेरिका में कनाडा तथा संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर स्थित नियाग्रा जलप्रपात है और अफ्रीका में जाम्बिया एवं जिम्बाब्वे की सीमा पर स्थित विक्टोरिया जलप्रपात है। तो सबसे ऊंचा जलप्रपात याद रखना है वेनेजुएला का, दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला का एंजिल जलप्रपात। नदी के कार, तो ये तो जलप्रपात के बारे में दिया गया था थोड़ा सा, तो ये पढ़ लिया। अब नदी के कार देख लेते हैं। नदी के जल से दृश्य भूमि का अपरदन होता है। जब किसी खड़े ढाल वाले स्थान से अत्यधिक कठोर शैल या खड़े ढाल वाली घाटी में गिरती है तो यह जलप्रपात बनाती है। तो जलप्रपात ये जो सबसे ऊंचा था वो तो पढ़ लिया। अब जलप्रपात जो बनाती है ये लिखा है, ये नदी के कार है। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है। नदी के इन्हीं बड़े मोड़ों को विसर्प कहते हैं। ये देखिए चित्र में दिखाया गया है, ये जो बड़े हुए मोड़ हैं, ये बड़े मोड़, इनको ही विसर्प कहते हैं। आगे लिखा है, इसके बाद विसर्पों के किनारों पर लगातार अपरदन अपरदन एवं निक्षेपण शुरू हो जाता है। विसर्प लूप के सिरे के निकट आते जाते हैं। समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं और एक अलग झील बनाते हैं जिसे चाप झील कहते हैं। ये देखिए इस चित्र में ये चाप झील।
कभी-कभी नदी अपने तटों से बाहर बहने लगती है, फलस्वरूप निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। बाढ़ के कारण नदी के तटों के निकटवर्ती क्षेत्रों में महीन मिट्टी एवं अन्य पदार्थों का निक्षेपण करती है। ऐसी मिट्टी एवं पदार्थों को अवसाद कहते हैं। इससे समतल उपजाऊ बाढ़ग्रस्त मैदान का निर्माण होता है। नदी के उत्थित तटों को तटबंध कहते हैं। समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का प्रवाह धीमा हो जाता है तथा नदी अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है, जिसको वितरका कहा जाता है। यहाँ नदी इतनी धीमी हो जाती है कि यह अपने साथ लाए मलबे का निक्षेपण करने लगती है। प्रत्येक वितरका अपने मुहाने का निर्माण करती है। सभी मुहानों के अवसादों के संग्रह से डेल्टा का निर्माण होता है। समुद्री तरंग के कार्य, तो ये तो नदियों के कार्य पढ़ लिए कि नदी जो है उससे चाप झील का निर्माण होता है, ये मुख्य नदी है और ये वितर्क जब ये समुद्र में मिल जाती है, जब ये नदी बहते बहते समुद्र में मिलती है तो ये कई धाराओं में विभाजित हो जाती है, जिसे वितरका कहा जाता है। तो इन सब के बारे में पढ़ लिया है। अब समुद्री तरंग के कार्य देखते हैं। समुद्री तरंग के अपरदन एवं निक्षेपण तटीय स्थलाकृतियां बनाते हैं। समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराती रहती हैं, जिससे दरार विकसित होती है। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी हो जाती है, इनको समुद्री गुफा कहते हैं, जैसे इस चित्र में दिखाया गया है। ये समुद्री गुफा ये रही। इन गुफाओं के बड़े हो जान होते जाने पर इनमें केवल छत ही बचती है, जिसे तटीय मेहराब बनते हैं। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देता है और केवल दीवारें बचती हैं। दीवार जैसी इन आकृतियों को स्टैक कहते हैं। समुद्री जल के लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए ऊंचे शैली तटों को समुद्र भृगु कहते हैं। समुद्री तरंग तरंगें किनारों पर अवसाद जमाकर समुद्री पुलिन का निर्माण करती हैं। तो ये समुद्री तरंगों के कार्य थे। अब हिमनद के कारण देख लीजिए। हिमनद अथवा हिमानी बर्फ की नदियां होती हैं। जो हिमनद होते हैं और जिन्हें हिमानी कहते हैं, ये बर्फ की नदियां होती हैं। तापमान के अत्यधिक गिरावट के कारण पानी जो होता है वो बर्फ का रूप ले लेता है, तो इन्हीं नदियों को हिमानी कहा जाता है या हिमनद कहा जाता है।
आगे देखते हैं, हिमनद अपने नीचे कठोर चट्टानों से गोलाश्मी मिट्टी और पत्थरों को अपरदित कर देती है। गोलाश्मी मिट्टी पत, एवं पत्थरों से भूदृश्य का अपरदन करती है। हिमनद गहरे गर्तों का निर्माण करते हैं। पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ पिघलने से उन गर्तों में जल भर जाता है और वे सुंदर झील बन जाते हैं। हिमनद के द्वारा लाए गए पदार्थ जैसे छोटे बड़े शैल, रेत एवं तलछट मिट्टी निक्षेपित होते हैं। ये निक्षेप हिमनद हिमोढ़ का निर्माण करते हैं। अब पवन के कार्य देख लीजिए। पवन के कार्य, क्या आपने कभी रेगिस्तान देखा है? बालू के टिब्बे के कुछ चित्र एकत्र करने का प्रयास कीजिए। रेगिस्तान में पवन अपरदन एवं निक्षेपण का प्रमुख कारक है। रेगिस्तान में पवन जो है वो अपरदन और निक्षेपण का प्रमुख कारक है। रेगिस्तान में आप छत्रक के आकार के शैल देख सकते हैं, जिन्हें सामान्यतः छत्रक शैल कहते हैं। पवन शैल के ऊपरी भाग की अपेक्षा निचले भाग को आसानी से काटती है, इसलिए ऐसी शैल के आधार संकीर्ण एवं शीर्ष विस्तृत होते हैं। पवन चलने पर यह अपने साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाती है। जब पवन का बहाव रुकता है तो यह रेत गिरकर छोटी पहाड़ी बनाती है। इनको बालू टिब्बा कहते हैं। जब बालू कण महीन एवं हल्के होते हैं तो वायु उनको उठाकर अत्यधिक दूर ले जा सकती है। जब ये बालू कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाते हैं तो इसे लोएस कहते हैं। तो लोएस को याद रखना है कि जब बालू के कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाते हैं तो उसे लोएस कहते हैं। चीन में विशाल लोएस निक्षेप पाए जाते हैं। तो लेसन खत्म हो गया है। अब ये सही विकल्प देख लेते हैं और सही मिलान। तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। इनमें से कौन सी समुद्री तरंग की विशेषता नहीं है? तो नहीं है पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें शैल जो है वो समुद्री तरंग की विशेषता नहीं है। अगला है हिमनद की निक्षेपण विशेषता है। तो हिमनद की निक्षेपण विशेषता है हिमोढ़। पृथ्वी की आकस्मिक गतियों के कारण कौन सी घटना घटित हो, होती है? तो इसमें ज्वालामुखी छत्रक शैलें पाई जाती हैं। छत्रक शैलें अभी बताया था कहाँ पाई जाती हैं, रेगिस्तान में। चाप झील यहाँ पाई जाती है, कहाँ पे पाई जाती है? नदी घाटी में। मिलान भी देख लीजिए।
हिमनद जो होते हैं वो क्या होते हैं? बर्फ की नदी होती है, तो ये इससे मिलाया जाएगा बर्फ की नदी। विसर्प क्या होते हैं? विसर्प जो है नदियाँ, नदियाँ निर्माण करती हैं विसर्प का। पुलिन समुद्री तट, बालू टिब्बा रेगिस्तान, भूकंप पृथ्वी का कंपन, जलप्रपात कठोर संस्तर से। तो आज का लेसन ये यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलती है एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।